दाली, सगलेंचे प्रेजेंटी दाली हाँ, आपन स्टार्ट करिया सगलेंचे प्रिपरेशन करता करें करता है ते नियस मना जरा अपने दोन लेशन कंप्लिट जाले अला फी हीर में हाँ, कौन प्रिपरेशन करता है जरा बगुया अपने दोन लेशन मुलानों कंप्लिट जाले एक लेसंच प्रिपरेशन धालो असे किती दणा है दुसर्या परियन पोच लेत असे किती दणा है एक कई नाई अब ब्यास कोणी कराईचा मुलानो हुम वर्थ तुमाला दिलेलास तो प्रिपरेशन करा या वरशी तुमची एक्जाम होनार आत्ता सद्धा जयाव मुलानी 10 ची एक्जाम दिली दिली मनने पिक्षा हो तिल पास देटाना मिलेल रिजल्ट परण एक लक्षाठ्थेवा तुमाला प्रिपरेशन करना गर्जेचा आहे तुमची एक्जाम 100 परसेंट होनार शूर तुमना गर्जेचा आहे आता प्रिपरेशन असनाई मंदला अंतर में तुमाला पॉइंट स्विचर आना रोते की सांगा चला आपले लास्ट लेशन मदले जरा मला मेन पॉइंट सांगा कोण आहे रे सांगनारा माई कौन करून मला सांगू शकता कोण आहे आधी मला इथे सांगा चाट बोक्स मदे दे आमला कून रेडिया है आपले लेशन मदले हाँ कोण सांगनार आहे नाही किर्थन माई थे तुमाला किर्थन एक टाज बुआ बोला तस तो बाकी चाएक तस ता तस आज आलाय प्रकार तुमचा तुम्हे प्रेपरेशन कराईच आहे मुलानों कूप इंपोर्टन आहे करण तुम्हे नाही केला ता कही जणार नहीं एक सांगुन्टे बगा एक एज टीचर मुन माला योड़क पलते है कि टीचर नी कित्ती ही चांगला शिकावला कही केला तुम्हे निकाए बहुते, तुम्हे आहे टर्मात्र कही य solids नाही तुम्हाला अज आज प्रू आहे अजवे, मन मजान शांगते तुम्हे तुम्हाला शिकात खरदोगा हो तुम्हाला यह कराण सता प्रिचर वार्ण तुम्हे तैंड चाम हैं तो हुछा नना नवरस आट ने हो चoc charge 3 6 1 ृ कृष्य पघंट कुछे उर्भ हैं था ओईन स्टुड्टि मत ट श्तार पुरलीं यह लेस्ट की तुम्हा नहें तो अटेवा सखें हैं, तुम्हाला ओनलाइन लेक्चर कुप मजे बेनिफिशेल आहे, तो तुम्हाला जा ता बेनिफिट गेता, तुम्हार आना रहे हैं. कि आमचा काम आहे तुम्हाला मस्तवी की चान एक्स्प्रेंट करना सम्झाउन देना और पुरुचस अगर तुम्हाला जर खुब चांगला रिजल्ट हावा असेल, तर तेच्चा वर तुम्ची महिनत कुप महुं इंपोर्टन रोल प्ले करना रहे और तुम्हे डौटस का अस्तिल, तुम्हे आमाला नेक्स लेक्चर मथी विचारू शकता ता मझे पईलन एक तुम्हाला तुम्हे डौटस क्लियर खेलिए जटील अणी नंतर अपर टchauई न शुरुवात होई तो तुम्ही प्रिपरेशनाच करत मसाल तो तुम्चा कड़े डाउट्स नशना रचाहिए, 100% तुम्हा तुम्चा लॉसा है मुलानो, करण इथे आमी सगल तुम्हाला भरगरुन देला तैयारा हो तुम्हा लेजी क्यू हमां से क्यारलेस भिष्टाएक अंदर तुम्हा थे रहु नखा ही सुरुवाद ता है अत्ता पसुम्हारी सुरुवाद के लिए तवी, तुम्हाला थेतुम्हाला फिज़ट स्थांगला मेरे शकेल देख वाल ना। बैस सगया ना। अघी तुम्हें ला आएग केमि ला आज एक छोटा सा टॉप इक्सिंटा। लक्ते होला होता, का तर्छे सगयो प्राक्टिकल बैस वरता हो। यह जर्नल थे कि कहलो एक प्राक्टिकल नुर्ण नुपने एक एक्स्परिमेंट मुन् थेवलेला है कहा है थोड़ा से एक्सप्रिमेंट करते हैं यह एक ओनेल स्पीप है तुम्छी एक श्लाइड अगा बज़ा थे वर्ची जी डायाग्राम आहे तेहा तुम wam अभाड़े सेल, डिला़े सेल, शीचे कैप कैने लिए चंसर उन इकाशम प्रताले सेल घ्रिवेजें होतों ये दाखूणा रह तुमचा... एक्सप्रियमेनड आहे स्वाइप सिधार realize लग भूर्याम एक ताक्राइब भेचा थे ऐसके साहरेक्जा लगतार भूएड अमेभी ऐचारर थे और 40 खेंशंधिन्यृआच १ूम्दियार रेदेसर्यें ब्भूजेब कुरह व्यनृ पहतनि ओड नोल 120 घंटार प्प्पिंदल reflects लो रेद श् सेल दिविजन होता सता हाँ जला अपला एक एक्स्प्रिमेंट सा पार्ट आणे हाँ अपला लेसंट सा इंड हुता अग्दिस खुब घाई ने एक्स्प्रेंट कराया नको मड़नी आक्चा वहला तो ठेवन दिला हुता आणे आता अपला तोच मझे चाप्टर सा तोच अपला तोच पंचा मझे सेल डिविजन कसा होता तुम्ची गूर्थ कशी होते मैं थोड़कात सांगाईचा है लिविंग थींच जा पती कसा होता सता है आता सेल डिविजन जाल्या नंतर अप्ता पुडशा पाटा है तो अपलेटली सगला रिप्रोड़क्शन शी अपलेटली के लगो जाना। टा रिप्रोड़क्शन शेम दोन टाइप आता तुम्धना सेल वरीप्रोड़क्शन शी चेक्षय यह दोन टाइप आरा है तिक से मझे होतास्ता ता ताने यह एक तुदित इंवा काहिन गड़द swollen Bonaug Pbi protests sexual when a sexual आरे यह एक और नोला सांगेज which are the important life process in living organism which life process are essential for the production of energy required by the body last lecture is related which are main type of the cell division and what are the differences last lecture is related what is the role of chromosomes in cell division the next chapter is related you have your research when you have your research and why is your research or how you have your research then you can make the rest of your research so you have your questions isn't it as we say directly you have one question खरोड़ी सेंसरु उस्क्राइश होका, मैंने अपर्टन के छोटे विलावाने चाहता प्रोसेश है। चाहता ही प्रिष lag हो ещё जो फिन अपनो लिविंगी है। अपनो लिविग तिये, प्रोसेश समय लिविगाशन दुन्टियून,तुप थे ढूट इंवघाएं यहां सगया जाद प्रोसेश थी किया रंनियक अरक।स यहां मेर मैन रोल यह जाई कि अधकूनी ध रतना में रप लेज़ी लगपनेक। पुछी नमलतो, फूड मदन, फूड मदे काय कायासतो, अरियोस टाइप्स अग न्यूत्रियन्स असता है, त्ये सगे न्यूत्रियन्स में तुमुले रहा हैं कि कशयतन काय मिरतो, अप्टर दाइजेशन कशयतन काय कुछ गन्वार्ट होतो हुथ हूँ, आणि तेचा नंतर म तुम्हालोग पण में सेल्डिविजन, कि माइटोसिस और मियोसिस. मुंहाविलोग पण में तुम्हाला माइटोसिस तां Zheng इतलो हो और कि एक स्टाइप ओप सुमेटिक सेल्डी और मियोसिस मनजे मुछे जर्मसेल्स जै रिक्रोडुक्शनची रुलेटेत आए आणे आठा प्रेट्रोप्रिक आई तो completely reproduction छी रिलेटेरा है आणे तेचा नंतर, of course, cell division. In cell division, मदे मेन असते, nucleus. Nucleus में कायासता DNA, और DNA में कायासता chromosomes. मटेक्स, chromosomes कशा प्रकारे, Compress होता है, कशा प्रकारे, Thread-like structure बनतो, एक में पिडेक केल जातो, दो आते हैं, शांगित ले न वा तया दिविजन चा त्या अक्खा सगा जो लास्ट लेक्षर मि तुमसे घेटली तेटली एटली जा चार प्रशना न मदे तुम्हाला सगा तने वी जा थिली अरी विचार लेला है that means control and coordination etc. are essential to each living organism to remain alive besides this life process one more life process occurs in living organism that is reproduction अजय तुमाला तुमाला थे अग्री पाच्वी साभी पस्ना मुलाना शिक्वात अले ले आहे की कुछला प्रोसे साहे में लिविंग थिन साती nutrition, respiration, excretion, sensation and response, खुप इंपर्टन रोल करता है तुम्च या प्रुथ्वीवर जर अस्तित्व तुम्ठेवाई तुम्च या प्रुथ्विवर्ज रास्तित्व तुम्थी प्रोसेस आहे की ती रिप्रोड़क्शन आहे की ते चानंते तुम्च सरका सेम अपत्य जन्मा लाई तस त, मते plant शस्तील animals शस्तील, creature सस्तील, insect ससील, इंसेल रेप्रोडुक्शन हुता तस त, मते कसा हुता, काई हुता, तो आज आ पन बगना रहा। हवेवर, reproduction does not help the organism to remain alive, but it helps to maintain the continuity of the species of the organism. काय सांग इतला है कि एका पसुन दुसरा तायार होने ची जी प्रोसेस आहे तेला आपन ताय मंट लेला है रेप्रोडक्शन अग भी साधर सिंपल लेग लाइप प्रोसेस मदला रेप्रोडक्शन प्रोसेस तुम्हाला डायग्राम मदे राख वले बगा कि एक खाद सीड तुम्ही सहाज मनें कुटे तरी कुंडित लावता त्या चा मद मते जर्मिनेशन जी प्रोसेस मन्ट होती टप्य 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 नहीं हो तस्ने में ती कशी होते त्या सीड मद अंडर्ग्राउं रूट्स कशे तायर होता आणि अप्वर डाइरेक्शन नी फ्लाइन पसा तायर होतो तेहीं तुम्हाला राखो लेला हे एक हैन्स चितर राको ले जे कहती अंडर्ग देते ती अंडर्ग देनेशी प्रोसेस काया हे चाश प्रकार दुछा बॉड़ी में ते एक कोल डुब्रोडक्शन अने दूसरे दिलेला खाली तुम्हाला अमिबा, क्या अमिबा हां अग्दी साधा एक पिशिया मन्टक मत तयाला, सिंगल सेलुलर, तर साहे, तर यी तेचा मत रेप्रोडक्शन होता है, मते कसो होता स्ता, अशा, वर्याच्य वुष्टी तुम्हाला या डाइग्रम मत टिलेटेशन होता है, ऊख्योनिऽम्हाला याच्योम्हाला या याच्योनिख सिमिलार याच्योंपार और तर यमने वटाने य्ञो and अग्दी सेलु कि अटे इसक तक ह्याक्यों। तबोत सेलुल मत रसंतात। हिमा पेरू चा जढडला पेरू चा ये था अंब्या चा जाडला आम्बै चाहा दसता है एक मादे तुम्हीं फोज़ी नाच्टी टेल्स ल goo चा HU मुझेट्वक अर्षा लकट्रम मह rotor demand ते एक सपेसिंग एक षड़ाक्टर चेश इंद पूपकी तोज जिम्ह आउने रेक्प्रॉशने दिर्वार दूचले हो दूज एवदेर the two organism of the species will be exactly similar or not तो जिसके बाई समय किद दिम्हें तुम्हें गजांब डिखाली तुम्हें सीमिलर नेस्टों तो तो तव मुदमी सर्के भिस्ता पंचर का अवाद तो same body structure, always certain nature, characters... 100% एका सरह केम सतत, थोड़ाता काई तरी तेचा मढदे, difference आसतू, what is the relationship between the cell division and formation of new organism of the same species by earlier existing organism? आवे, हैक्स तुम्हाला आता शिखाचा है की हे cell divisions होता ना, ते कषया प्रकार है यातसत, अब फर्स्त लेशन मदे आपन जनेटिक्स लेला होगा कि जनेटिक्स किती इंपरटन रोल प्लेए करता है। मत ये सागान मदे आलो, अल इविविंग धिन्स मदे आलोते है। तेज अथा तुम मला रिप्रोडक्शन मदे पू आधे। तुम्हा रिप्रोडक्शन मजे तुम्हाला ते शिकाइचा आहे कि तया जनेटिक सा किती एफेक्ट असतो बगा जमा न्यू वन कि यंग वन्स प्रोडूस होता सता तेमा तेंचा मजे ये नरे स्पेसिपिक क्यारक्टर को नावर डिपेंड साई बगा तुम्हा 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 तुम्ह मनते हैं ते चले पर आपली सटर्व भूटर भाशा कि वह तुम्हारा फोकस के ले कि वहां सट्रेस देलेला है तो ते तुम्ही बगाईचा याने मार्किंग परंठेवाईचा याने नेक्स्ट टाइम तुम्हाला ते प्रकर्षा ने लक्षा थी, क्लियर है? अश्री बगाईचा याने लक्रेंद परंठे आ सिप्रक्षा है। अश्री बगाईच करना हो, ने अश्री कोज रहा है। इस रिप्रोड़क्षिन वफ नव गजान थे रिप्रोड़्ुशन अपना थ्रिप्रोड़्ुशन थे लिए खोड़ा है तो प्रत्यकसे वड़िशन लगली खिती वर्ड अगली खिती वेल अगला हृता तेही तुम्हाला संगीत लेला है In living organism, reproduction occurs mainly by two methods. Underline this line. These two methods are asexual and sexual reproduction. That means there are two types of reproduction. First one is asexual and second one is sexual. आज अपन्जो का इस्टड़ी करना रहू थो फक्त asexual. करन ते चाम अधे वरियस थाइप सब थाइप साहे ताने एग्जांपल पन तुम्हाला हूपा है. ते उड़ा एकच टाइप तुम्हे बगित लाता कमी कमी तीन ते चार मारकाची तुम्ही तैयारी होई. करन असेक्शुल रिप्रोड़क्शन हा तुम्हा एक अख़्ा क्वेश्चन ही अतास्तो तुम्हाला आणि ते चामादे खूप सरे पार्ट आहे. आणि शिवाई तो प्रैक्टिकल शिपन रिलेटे आहे. करन तुम्हे जर्नल आहे ते चामादे तुम्हे तुम्हे असेक्शुल रिप्रोड़क्शन आणि सेक्शुल रिप्रोड़क्शन येचा अवर दोन एक्स्प्रिमेंट आहे. पहिला है पार्ट बगा असेक्शुल रिप्रोड़क्शन कशला मनाईचा काया है. process of formation of new organism by an organism of the same species without involvement of gametes is called as a sexual reproduction. इन शौट काया मनाईचा है की जे फक्त single organism ने किमा एकाच और्गानिजम ने तयार होता किमा सेक्शुल रिप्रोड़क्शन होता तेला मनाईचा a sexual reproduction. आणि तुम्हाला सेक्शुल मनाईचा होता है की तेचा मधे तुम्हाला दोन लगता है. ने से एक फिमेल आणि मेल अशे दोन लगता होता है. मझे आथा तुम्हाला clear will की a sexual reproduction मधे single parent reproduction. clear सगया ना तेवडा एक word लगषा थेगा, मझे तुम्हाला explanation easy जता है. आणि तुम्हा वर्डिंग असज राणा रहे की process of the formation of new organism, by an organism of the same species. त्या same species ला underline करें जो. without involvement of gametes is called as sexual reproduction. As this reproduction does not involve union of two different gametes. Clear? दोन परेंट सिति थे गरज लगत नहीं, सिंगल परेंट समीं परेंट से रपरेंट से रपरेंट नहीं हुवशप्ता. The new organism has exact genetic similarity with the reproducing organism. और कोर्स सिंगल परेंट से रहे रपरेंट नहीं सकर्कॉण artists से रपरेंट से रहे हुआं क्लियर जाले सगया ना कुछ पसम अब्जर्वेशन तुम्सा किना तुम्सा जनरल नॉलिग चेक करना सथी वह टाइप अपड़ अपकर्स इंद ऑसेक्स्यूल रिप्रोड़क्शन लक्षट्थे वाइचा है माय टॉटी का है क्लियर सगया ना तो वर्ड लक्षा थेवा आणि थोड़ा सम्मा अखुदे वुक असेल तब तला अंदरलाइन करूं थेवा करन एक एक वर्ड वर्त महला एक मार्क सस्तों absence of genetic recombination is drawback whereas fast process is advantage in this reproductive method अता last point तरनी काय संगी तले ला है की ही जी असेक्शल रिप्रोड़क्शन की process ता है ती fast होतास्ते as compared to the sexual reproduction करन sexual reproduction मदे एक लॉंग ठाराव एक तुरेड लगतो अने तेचा नंतर मुटे यंग वन तुम्चे प्रोडूस होतास्ता ता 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 तेचा नंची process तेला नाव दिले तनी fast तुमा fast process in advance of this reproduction method तुरेंत clear आहे आता तेचा मदे तुम्हाला ब्रेक्षे type शचना राहे इनी डाउट समझते सगाना तुनाल काई समझत नाई कि में डाउट आहे का यसको ने आहे का आवाज यतों मादा सगाना हाँ सगर clear होता है ठीक है ठीक है आता one by one तुम्हाला सगर जाहे ते मी explain करतें मैं तुम्हाला असेक्शुल रिप्रोडुक्शन मदे ये कही तुम्हे तुम्हे टाइप्स आहे आता बगां मैं अपला लक्षठ वाईसे ने मी प्लोचाट तैयार अठेवाईसे कि रिप्रोडुक्शन प्लोट टाइटल रही तेला दोन एरो करूं तुम्ही एक तैयार करा कि असेक्शुल रिप्रोडुक्शन और सेक्शुल रिप्रोडुक्शन तो ट्या अशेक्शुल रिप्रोडुक्शन मधे तुम्हाला अतामी शिकवना राहे रहे यूनी-सेलिललर ऑर्गनिजम लक्षठ वाईसे ह। अख्चे वाईसी यूनी-सेलिललर ऑर्गनिजम यहां चा समझेशी रिलेटेड तुम्चे जेका रिप्रोड़क्शन आहे ते मते चा मदे काया हे तो पहिला टाइप आहे बाइनरी फिजन मते बाइनरी फिजन काय होते है नी कसा होते बागा थोड़ से वाचते में तुम्चे जरा सा कॉंसेंट्रेशन त्या एचकड़े होई ला ने नंतरमा डाइग्राम मद में तुम मला सकड़ समझना रहे अटिविटी मते काय सांग इतले बागा ने तुम अ कर दाइप लाइट फिर वाचते अटे लेग्राम में तुम्चे पर फिर टीज ने बाइट ने पर दुम्चे लेट इट कर दो एज ने एट टू आहे लेट गर जार्ब्स देप लेट वाट टूट देट लेट इन पूट अवर्स्लीप ओन दोग और अफजर अंडर मायक्रोस्कोप यूविल भी यूविल भी अबल तो सी मेनी प्रामसियम भी परफॉर्मिंग दो बायनरी फीजर्ण हम विल बायस विल यूविजर्ण ममर्व सब्नाव बन तो से connection से सघड़के वह से थी और भी तो बन वौदम कातो वाज़यल उनल्हाँ अ, शोविल भी कम सबतारिक शप परफॉरो 될 सों आटका तया ना बगाईचे असे जी एक खाईचे अपने पर्मनेंट श्लाइड आपने उस करते हो ती कशी बनावती जाते हैं तयाक्षी अचिए तुम्हाला एक्टिविटी दिली तुम्हाला अट्ले लगाणिया है तेचा अतले एक ढ्रप भाईचा तो स्लाइड वर खेवाइचा, टेचा वर स्लाइड भगाइचा, और तेला माईक्रोसकोप खली बगाएचा, कि तुम्हाला आशासा प्रमाणे, हिस्सगले, यूनिसेलिल्लर ऐनीमल तेचा मदे बगाएचा, मातल दिसता ना ते कशे दिसता है तरह एक्चुली तुम्हा अमिभ जला आपन मंटो तो शेप लेस दसतो तो शेप कसा ही काड़ा तमी तेचा कड़े त्या शेप मदे कही नसतो फक्त मत्र आहे कि बाइनरी फीजन है जो रिप्रोड़क्शन टाइप आहे तेचा तेचा मदे है चार स्टेजस तुमाला दाखवागाच लागता तो पहले एक तो पोन किira daug Initiative आहे तो सिस्टर आमिवाच तयार होना साथ ही शेल डिविजन मोस्त इंपॉर्टन करा नारेे जिशल डिविजन मंदे कोनासच रिविजन होनार अबखोर्स, नुकलिस मदे, क्या मगवाये, तुम्हाला सेकंड डाइगराम मदे तो नुकलिस उथे करी लाम जला चारखा दाकोलाई बला। थर्ड डाइग्राम मदे तो नुकलियस कम्प्लीट टू पार्ट मदे कनवर्ड जला आणे तो तुम्चा सिंगल प्यारेंट अमीबा होता तो काई केला असा लाम जला किवा तो थोड़ा सा असा एक मेंखान पसन थोड़ा सा दूर जला आणे चा उथा स्टेज मदे कम्प्ल वगले तुम्हाना डौटर अमीबा तयार यह रहां देशनी केला सिंगला याला मनाजिचा बाइनरी भीजन मनझे तो डिद्वा ज्काइन नुक्ष नू जे तो जला बाइनरी भीजन मदे एका असेल पर तो बढशेल प्यार ओग्राश था होताया तकी आला मनाई चा प्रतेक प्रश्नाच उत्तर है तुम्हें विचार ले जाता है तुम्हें रेप्रोडक्शन लेशन मदे जोड़े तुम्हाला डायग्रामस आहे त्या कोप इंपोर्टन आहे टुम्हें रेता है कि प्रतेक प्रश्नाच उत्तर है तुम्हें विच्ड़ड डायग्राम अशना गरज चार श्तर पुर्ण? आता इथे बना, हाँ है तुम्छा प्यारमेशन, ट्रांस्वर्स बाइनरी फीजन इन प्यारमेशन, आता एक लक्षाद क्या है कि बाइनरी फीजन मधे पन तनी तीन टाइपस आतले, आता ये तुम्हाला नाई शक्क्यत विचारे, पन अगधिछ एखादा मजे मुलगा आणि तेला सग्ला स्काइचरे, शिकाईची इच्छा आसे, तेचा सकी संगून्ध होते, कि अमिवा मदे हुनारा बाइनरी फीजन आहे, ते सिंपल टाइपचा आहे, आणि है प्यारमेशन आहे, तेचा मदे हुनारा आहे, तेला नाव दिलेला है, ट्रांस्वर्स, आहे प्रकार बाइनरी फीजन आहे, तेचा मदे है, ट्रांस्वर्स बाइनरी फीजन, का तो कसा ही कट होत नहीं, शिलिपर से पस्तों, तो तुम्चा पैरेंट पैरा मेशन, आणि तो नहें मिवा तुम्चा आणवा कट होते है बगा तेला, तेला डाइग्राम मदे दिसा तसे ट्रांस्वर्स बाइनरी फीजन दाकर ताना, तो माला याच पद्धतिने डाइग्राम कडाई चाहे, आता तेचा मदे बगा, नुकलियस आहे, पैली डाइग्राम तुम्ची पैरेंट प्रोसेस चाहे, दूसरे मदे नुकलियस तेचा थोड़ा सा मोठा जलाए, तीसरे ड दाइग्राम मदे दोन्ट कम्प्लीट तुम्चे सेल डिविजन जाले, आण पाचवा डाइग्राम मदे तुम्चा डॉटर पैरेमेशियम तयार धलेले दाकर जाए, यार सागया ना, हाँ, मुझाला मनाईचा आहे, ट्रांस्वर्स बाइनरी फीजन इन पैरेमेशियम, त तेचा नंतर साहे, खेपन बाइनरी फीजन, पन मात्रति आहे, यूगलिना मध्या, आण त्याचा टाइप का हे, लोंगिटूदनर बाइनरी फीजन, क्लियर, तीन डाइग्राम मदे तुम्हाला तीन एक्जांपल देलेले आहे, पहला हे, सिंपल बाइनरी फीजन इन अमे सकट कसा होता है, असा वर्टिकली होता ना दिशता है, क्लियर सकाया ना, पहला पैरेंट यूगले ना, सेकेंड डाइग्राम मदे तेला दोन टेंटेकल सले, त्याचा नुकलियस, दोन पार्ट मदे डिविजन होताला है, थर्ड मदे, कंप्लिट तेला एक खाच पडले, और दाइग्राम मदे तेक कंप्लिट दोन सेपरेट होना, पार्टेशन तैयार जाला, आणि तुम्चा सिक डाइग्राम मदे काय केले, तनी दोन तुम्चे डॉटर यूगले ना तैयार जाले ले दाखोले, प्लियर सकाया ना, आता हे सगा तुम्हाला जर कराईच असे, पहिले आंदा, तुम्चा हाता खालून दाना कुप गर्जे चाहे, आजुन सद्या तुम्चा शाला काय सुरू नाइए, ता आमचा करना जो होमवर्क में तो है, तो तुम्ही जर मोटबूक मदे तयार केला, तो तुम्ची एक मोटबूक तयार होईल मुलाना, सगात महत अज़ आघसा, अने ड्रा करना, लीण, खूब एम महत वचा सकत, करना तुम्हें एक दका रही जरूआ केला, तुम्चा ते नाईवला माचले अचर बरबरा सुरू, तो हमण आघसा, तुम्हें हाला काया शना रहे, और सेक्षोल का प्रोड़क्शन मदे है, बायनरी प्रोटिस्ट मंजे अमेबा, पेरामेशियम, युगलिना, और युकेरियोटिक सेल ओर्गनेल्स लाइक मिटोकॉंट्रिय और ख्लोरोकॉस्ट पर्फार्म सेक्स्ट्री प्रोड़क्शन बाय बायनरी फिजन. यहर सगया ना, तुमें सिंपली लक्षाथ्थवाईचा है की हे बायनरी फिजन, अम्वेबा बंते दिस्त, परमेशियम मदे दिस्त, और युगलिना मदे दिस्त. यहुड़ा सिंपली तुमें लक्षाथ्थवाईचे बस जास्त दीप मदेगेला तकन्चुजन हुड़ी। In this process, reproduction by binary fission, in this process, the parent cell divides to form two similar daughter cells. Binary fission occurs either by mitosis or amitosis. बगना, mitosis चाहे, जिथे जिथे तुमस अ-sexual reproduction आहे, तिथे तुम्हाला mitosis, cell type चाहे, cell division दिस्टे. क्युम्हा? कही बढ़ेला, amitosis पर meiosis हावर तुम्हाला नई ये थे. clear? वास्ताना खुब क्यार्फुली वाचाहे, प्रत्यक वर्ड ला अपना तुम्हाला महत्वदे तस्तो, तुम्हाला एक खादा चुपी चाह वर्ड गर तुम्हा अंसर मदे आला, तुम्हा अंसर रहां होते है. The axis of fission, division is different in the different rotis. Example काय दिले बगा, Amiwa divides in any plan due to lack of specific shape. Amiwa मधे तुम्ही कसा ही तेला, ताकुशक्ता का, तो shape ले साहे. Hence, it is called as simple binary fission. Paramecium is divided by transverse binary fission, whereas euglena is longitudinal. Binary fission is usually performed by living organism during favorable conditions. Underline that word, favorable conditions. When this binary fission is performed, it means that living organism in any favorable conditions are available. That is, availability of the abundant food material. Binary fission is usually performed by living organism during favorable conditions. That is, availability of the abundant food material. Atta, हे जाला तुम्हा, binary fission. Manje, asexual magla, type number one, binary fission. And second, multiple fission. And in the first lecture, आमें उन डायग्राम दाखोते, तुम्हा, कि हाँ multiple fission मधे काया है. And this is, तुम्हा अमिबा दिस्ते बगा. करते हैं? And the type of the one, याचा उठ्या डायग्राम मदन, तुम्हा बरे आच्छा, डार्टर अमिबा बाहर पड़ताना जिस्ते बगा. Manje, ही डायग्राम तुम्हा अमिबा काया दाखोते ही. Multiple fission in amoeba. Clear? तुम्हा अत्तास लख्षट्छे वाईचे, carefully, कि binary fission, पन तुम्हा अमिबा बदे आहे. पन मात्र, binary fission मजे, एका cell पसुन, तुम्हा अमिबा पसुन, का सह nurse, तुम्हा अमिबा पसुन, तुम्हा छोटे-्चोटे amoeba पसुन थे लिए रिसता है, ते बजा, अगि मन ती प्रोसेस कशी होते, काय होते हैं, काये हैं, ते आत्ताआ, Preussen, A sexual reproduction by multiple fission is performed by amoeba and other similar proteins, amoeba stops the formation of pseudopodia. मुल्टिपल फिजन मदे नेम काय घडता है अमीबा स्टॉप्स दे फॉर्मेशन ओफ सिदो पोडिया सिदो पोडिया मंजे काय है तो त्याचे शेपलेस जे भागस तक की ने उभे आडवे जे वाड लेले त्याला सिदो पोडिया मंता करता है यह जेकर वर्चे तूमचा सेल चा विस्ते ना तूमचा शेपलेस पार्ट त्याला सिरो पोडिया मंता तो काय करता है स्टॉप करता है मंजे थोड़ काय है को थाचे शोपर्मेशन स्टॉप करता है देरभाई मॉमेंट्स वेनेवर there is the lack of food or any type of adverse condition मन्जेश काय होते ही थे आता तेशा सगल तो food क्यों तेला food तो गेत नहीं काय करतो है स्वाता भूती आता तुम्हाला डाइग्राम में एक्सेम करते बगा कि तेश शेप कसा जला तेशा round shape जला clear सगय ना मन्जेश थोड़के तेश थे शेकंड स्टेज आहे तेला ना उदेलेला आए सिस्ट आता हाँ पैरेंटा में बहुता तेशा मदे तैनी सिडो पुडिया होते ते स्टॉप के लिया मैं तेशा सिडो पुडिया चाई जला एक round tear जला मैं शेपलेस होता तो सरटपल मदे आला तेमा round shape मदे आला आने तेशा वूती मा याता एक cover तैयार जला division of the nucleus of the cytoplasm ने थोड़के आतकाई जला सिस्ट एक cover तैयार जला एक round tear जला it becomes rounded and forms protective covering around plasma membrane लियर सा गया ना plasma membrane cell division शिकला तुमी उमजे cells जा outer layer आहे तेला आपन cell wall मन्तो आने तेचा आतला जो तुम्हा लियर आहे तेला आपन plasma membrane मन्ते है clear तो काई केला तैनी cover केला मंजे थोड़के जला तैयाचा एक circle तैयार केला such an encysted amoeba or any other proteist is called as cyst clear इक प्रेंथ cyst का शाला मंतले तैनी कि shapeless होता तो तैनी round shape मेरे आला तेचा भूती मंजे खोड़के तेचा body भूती तैनी काई केला एक cover तैयार केला आने त्या cover ला नाव दिला cyst आने त्या cover चात्मधे तुम्हा आमीबा 20 तो एबदा many nuclei are found by repeated nucleus nuclear division in the cyst it is followed by cytoplasmic division and thus many amoeba are formed मैं जे छोटे जे डौटर अमीबा तैयर होता त्याना आव दिले लाहे तैना आमीबी लिए clear सगया ना they remain unseistered till there are adverse conditions तो परियंत त्याला एक favorable condition मलत नही तो परियंत ते कायस्ता आत्मधे जस्ता cyst breaks open or arrival of favorable conditions and many amoeba are released मैं जे स्काय होता तेचा आत्मधे जमा कूपस अमीबा चाय डौटर अमीबा तैयार होता त्या तशाच स्थाम मुन ठोले लाहस्ता जो परियंत त्याला फेवरेबल कंडिशन मलत मैं आणे एक दा का त्याला फेवरेबल कंडिशन मलाली की तो काय करतो ते cyst फोड तो ते cyst उपन होता आणे आतले सगय जो तुमचे डौटर अमीबा आहे तेकाय के ले जता बाहर पड़ता आणे देट प्रोसेस इस नोन अज मल्टिपल फेजन इन अमेबा इस एक क्लियर? उनाना काय शंका है काय चामधे? सा मदला सगय ना अमेबा मदला बाइनरी फीजन आणे मल्टिपल फीजन आणे मल्टिपल दिविजन क्लियर? खूब चान आहे पन कन्फूज करना राहे त्यामवे तुमी ते एटर टाइम तुमी डायगराम कड़लाथ कि तुमाला सग्धर समझना राहे अजुन कुणाला काय डाउट है विचाराईच का असर पिचारा कंत्ष्यक्रेस जाल पाड़के आता इधे तुमाला दिळेला खे बढ़िंग इन एक्टिविटी आता तीसरा लग्षाद गया मुल्टिपल फीजन जला तुम्छा बाइनरी फीजन जला आने अता तीसरा टैप तो आहे तुम्छा बढ़िंग कायास को नशिर रिलेते रहे एक तुम्हाला मी यह संगते कि है सगे जाहे तो तहा पहला टैप है अन्धर प्रकार तुम्हाला बाइनरी फीजन अंदर तुम्हाला तीन सब टैप मेरे थे तुम्हाला एक वें एक चाटर काया ukYouT यहां कुना शिर्य लेतेरा है, तर जे इस्ट मन्टन आपन, यह बेकरी प्रोडक्त में आपन जे इस्ट में आपन फर्मंटेशन साथे, ते इस्ट आए, तेच्छा में कशा प्रकार चे बोड्स तैयरू, ताथ बोड्स मन्जे का यह समय के, कली, मैं जाडाला एका दा नवी कोम तैयर होतों कि ने नवीन खंदी एते तैयर होते हैं, तेहला आपन बोड्स मन्टन, आसा हा तुम्चा इस्ट आए, तो कसा शेप हो हो जातो बगाश, चार-पाज डाइग्राम मादे तो माला दिलेला है, तो कलते हैं, एक तुम्चे प्यारेंट इस्ट सेला है, तो ला होते हैं, आणि तो न्योग बर्ड मा कुठे होते हैं, बरोग बर्ड तेज मुट्रियस त्याच डिविजन जाला नंतर, एक चोट आणि एक मोठा तुम्हला दिशते हैं, आणि एक और एक शेप डाटर इस्ट तुमहला तयार होते होते हैं, तो क्लियर सगया ना, एक मुट्छा बर्ड मा कंप डिल्ड एक बिल्ड फटोड़ खेंड एक डाला तेर होते हैं, तो क्यों कि लिए टाटर ने श्याच ट सुग्र आट एक पल्ड पर शेपाने डिविजन वर्ड तो कि पर अटा एक मिल्ड ना, आटे वार और पिल्ड रड फेट शुग्रा तो एक कमप और माइक्रोस्टोर्ट या ता हे कोसी पायर किला तो काय अहे तर हे पईजा सगात महत वचा है कि हे जे इस्टा है ते मार्केट में अवेलेबल असतो तुम्चा घरीए कुठे तरी तरी ते आंडले जाता सतु ते घैचो पाणय मदे घलाईचो ते चामरे साकर तरी तर में लेखर घिया किअ को में अची फेर नंतर हमचा कि अगय shrस़ है, या अपकॉर्स तुम्हाला काय करना रहें तरि या साकर सिशना रहें You will see the yeast cell performing budding, that is, the small bud coming out, male parent cells. A sexual reproduction occurs by budding in yeast unicellular fungus. A yeast cell produces two doctor nuclei by part of the division, so as to reproduce by budding. This process is a process, the word you give, you know, the word is a word. It means that the budding is a word, so you can use one side. And you can use the word, so you can use the word. You can use the word, and you can use the word. And what is the example? The example is the yeast. So, I have a new lecture that you can use the type. The word is the word, and the bracket is the side. इस लागे यूँंते वाएचो, yeast, मैंज तुम्माला लक्षाती टिते, हिते, yeast मदे ये बढ़िए तुम्माला दिसते, ये तुम्माला लगे दाइग्रम पं लक्षातीते, अने हे अगजिश सुर्वाति पसना सक करते, जननाती नाते वके तूंचा, पिक्चर फित रहता हूं। You will see the yeast cell performing budding that is small bird coming out of the many parent cells. A sexual reproduction offered by budding in yeast, a unicellular fungus. Yeast cell produces the daughter nuclei by mitotic division so as to reproduce by budding. This yeast is called as the parent cell. A small bludge appears on the surface of the parent cell. This bludge is actually a bird. One of the two daughter nuclei enters this bird. After sufficient growth, bird separates from the parents and starts live independently as the daughter yeast cell. How many daughter yeast cells are prepared? This is the case of a child, it is prepared for you and it is separate independently. This is the case of a sexual reproduction in unicellular organism. And if you have a child, it is a multicellular organism. If you understand, then you have two primary factors in unicellular and multicellular. And who does it have to be unicellular? Who does it have to be unicellular? Amoeba, paramechermel, yuglena, yeast. When you say that, you have to be unicellular, it's just that fragmentation is going to be a multicellular organism. मन्जेश है सग्रे अनिमल्स तुमचे आहे क्यों वह सग्रे तुमचे जह अथा हाझ स्पाइरो गयरा है मिजे तुमसे प्लैंस मधे तुम है जह आहे ते ते साइज ने ठोड़े मोठे तुमसे एत्म एका पिछा चास्त सेल नी बनलेला है मुरून केला नाव दिलेला है, मल्टिसे दिलेला है, आथा फ्रेग्मेंटेशन सा अर्फस का है, तेचा तुकडे होने, परते हैं, मात आई ते तो मला तो एक पैरेंट स्पायरो गारा दाखवले बगा, आणि दोन एरो करून तेचा मदे काई किलो, तेचा मदे, तेचे एक लाइन दखवले बगा पैरेंट मदे, रेड लाइन तो मला दिसा तो से, तीथे तेची खाचतायर होते, आणि तीथे तेचा तुकडातायर होते, आणि तेचे दोन डिविजन होतात, आणि दोन सेपरेटली तेचे स्पायरो गारा तेचे पुडे जाउन वाढ़ायल लग बगाद, इस ताइप असेक्षियल रड़क्शन अपर्सीं, मल्तिसलिललर अर्गेनिजम, इन दिस ताइप अपर्ड़क्शन, बड़ी अपरेंट अर्गेनिजम, ब्रेक्स अप इन्टो मेनी फ्रेग्नेंस, आणि एच फ्रेग्नेंस तास तु लाइव अज अन इन इंडि मेनी फ्रेग्मेंट्स, आणि इच फ्रेग्मेंट्स तास तु लाइव अज इन इंडिपेंड न्यू अर्गेनिजम, आणि एग्जम्पल काय दिले बगा, इस ताइप अपर्ड़क्शन अपर्स इन अल्गी, अल्गी में जे काय, तुम्स शेवारास तन अ पानेतलो, ते बगायला मिलना ने, तुम्हें हाच स्पेसिपिक असा पोखेते माला इन डाइगेर्स वाला बगायला मिलना ने, फक्त तुम्हाला एग्जम्पल लक्षा ठवाई चाहिएग, की फ्रेग्मेंटेशन हे अल्गी मदे होता, आणि अल्गी मदे एग्जम्पल आहेग, तुम और ऐग्णेशन वाग्य ठाइग असां प्रेग्मेंटे माल गाया खना आहत बोलोना आहेग गाय अन्सा प्राग्मक्राइगेर्स याईए, भी टेग्म्हाड ने, सझार्ट्रीय चाहिए हे लक्षा टरला इसा मेनग्षा प्रेग्षा अच से लेंड़शन की प्रेग्षा फ्रेग्मेंटेशन है असेक्शुल रिप्राड़क्शन मदला मल्टिसेलिलर अर्गेनेजम मदे होनारी प्रोसेस आहे आणि त्याचा बेस्ट एक्जामपल तुम्ही लक्षा ठेवाईचा है अल्गी तियर आता है रीजनरेशन रीजनरेशन याचा अर्थ तयार होने पुनर निर्मिती होने त्यूंगा वाड होने माता थी कुणा चूंगा तस्ते बगा एक तुम्हाला अनेमल दाको लें त्याचे शेप्टिला कवर्ट आला है बगा त्याचे आणिमा तिथुन त्याचा पुडे नविन पैरेंट क्ला तुसरा डॉटर है बड़ी क्या ओर्गनिसम तैयर जाला तैसे एक्जांपल तुम्हाला दिले बगा तुम्हाला दिले बगा यू में नो देट वोल लिजाद ब्रेकप अंड डिसकार्ट सम पात उपिट्स तेल इन इमर्जन्से अग भी है तुम्छे सग्रेंशा लिजन्से ओत फट कासओ तो तुम्हाद एक्सा शेप्टि बाल यू मैं ये टिछ अग्रत में ने तीट आँप माल विखेंग के ये जेंड़ेशन लियर सगया ना डिसकार्ड आद आफसी ज्रीजन्डरेटर अला इसरी बोल में नम्हां है आफ तन इस एक्जेंड नाव लिमेटेड रिजनरेशान अवेवर अंडर सर्कन सिट्वेशन्स एन अनिमल लैनेरिया ब्रेक्स अप इस बोड़ी इन्टू तू पार्स मैं आता है तुम्हाला अगरी वाल लिजाड से एक एक्जामपल देलो कि शेप्टी तुक्लाना तो कि शेप्टी येत्टे परत तस तुम्हाला है एक एक्जामपल देलो है त्य तुम्हाला है त्य प्लैनेरिया सेहे प्लैनेरिया तो कि कर्तों श्वतांची बोड़ी त्य दे डिवाड कर्तों अणे अप्टेर अप्टर, इच पार्ट, रिजन रेंगें पार्ट औप दोड़ी और थो न्यू प्लानेरिया आर फॉर्मौू मैं जे एक का पसुन दों त्यहर रहता तो वर्षा पार्ट अहे तो वर्षा और कि बसा खाल्चा पार्ट वह पार्च न सब्सक्राइचा, वर्षा पार्ट गट अध Michal त्या दोन पार्ट चे दोन नविन प्लाइनेरिया तयार होता है तेचा नंतर आहे बढ़िंग बढ़ा बाइनरी फीजन और बढ़िंग यह चामादे तुम्हे थोड़ा सा कनफीजन असता आता हा जो बढ़िंग आहे विजिव्ला हाँ पलाछे मल्टी सेल्लोर और्गयानिजम म सेल्ली डिढ़िंदीशने त्यामादे फ्रेग्मेंटेशन और री जंड्रेशन और बढ़िंग आशे तचे सब यह चामादे पलभाईग तो ता हीड्रा मदे होतामाना ता हड्रा अहां का है बगा, कसा दिशते बगा, मैं थोड़केत संगाई से त्याच्छा मेन स्ट्रक्चर मंजे पैरेंट हाइड्रा, त्याला पना कुठे तरी तरी एक स्टेम सारका भाग दिशते तीथे कुठे तरी बर्ड तैयर हुताना दिशते बगा, आण तोज बर्ड पुठे तरी तुम्हाला नेसेंट हाइड्रा मंजे थोड़ा सातु आपला पैरेंट प्रमाणे वाड़ता नविशते है, आण जेमा तेचे पूर्ना वाड़ होते है, तेमा तोर पैरेंट पसना वेगला होते है, क्लियर? आता ते एक्समेशन देखे लेगा, इन केस ऑपै अधर बिखाय अधर अपकर प्रमाण प्रमाणे आपता पैरेंज देखे वाड़ता उवास, यद्खे वासं प्रमाणे तर थे का सफितटे मन देखे नहीं? ideal जेके क्छछा अधर Caesar माण जेव मिश क Da Ra, भोकर आपता य। नहीं दुएरना, अपश्गरधा नccoूणके, तो जो तो जो रोकेव शाव भृण से लिया है रिगेय। थोड़ा सा कुछ जैलेने कैसा है। बुद्स ग्रोजब उखर आऩ अज प्रोग्रार्ण के फिल्छा ये एचिछ नंड उखाव बोर्ड नयकारिक लिए बोड्त दिफितन है। to the budding hydra, budding hydra separates from parent hydra and starts to lead the independent life when it grows up and becomes able to lead as the independent life. जोवा तकी वाड़ पूर्ण होते, तेमा तो अप्ला पारेंट पसनकाई केला जटो, separate होतो और नभी शवताचे लाइप, इंडिपेंड़नली जगाई लगाई लगाई। वेजटेटिव प्रपवेगेशन. मीझनेगा है कि तुम्हे ब्रैंच लगाई। ओनुवा पसनतायों थो, नो पसनतो, नो रूट समतायों, नोऑ अनिपवेशन अतुम्हे लेकाई प्रकारें होता. प्रकारें होते ही. in plants with the help of vegetative parts like root, stem, leaf, and bird. ने कुठून का सर एक प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ शक्ता हुआ कूंत्या पाट पसुन स्टार्ट हुआ शक्ता हुआ. Vegetative propagation in potatoes is performed with the help of AIDS. सगाना माइटिये, बटाटे अब जर दुम्हें असा एक सर्टन क्लाइमेट मदेर हाइला तो बरेश दिवस तो तेला प्रते खाचेला तेचा एक कोंब येतो बगा और तो कोंब तिथे तुम्हे तुम्हें तेचा पसुन एक त्याचा रोपतायर होता ना दिशते हैं तेला पन आईज मन्टो में प्रेजन्ट अनद्ट तुबलर वेर्याज इंद बॉय। पर्फालम विट वेल्प अब दे बर्ड्स, बाइफाइलम मन्जे, तुम्चा पाना चे तेला आपन पान फुटी मन्टो गगा, की पाना चा खाचा आस्ता, तेचा अतना पुन्हा नवीन, एक छोट सा प्लांट तेहरोता, तुम्चा अपकर्स पारेंट पसुंते, रिप्रोडक्शन होतास् आपना इचे अपला, वेजिटिटिव प्रोपाइशन, इन केस अपड़ प्लांट राइक, शुगार्केन, अद ग्रास, वेजिटिव प्रोपाइशन, अपर्स विद थेहलप अप बड्स प्रेजिंट उन्टो प्रेजिंट उन्टो नुर्स, अज़े तो जम्ही घवात व डियाचा अर्षा का है, ते जछा पस्रत जट जट, जछा जट जमीनित जट जट गुछा जट अरुटा नहीं दोट, आपने शेटा मदल, तुम्छा धानने असता है, तेचा मदल, तुम्हाद विजटीटीट प्रपेड़ेशन दोट यह थोड़के काया है कि हे सग्रज आहे तुम्चे नो असेक्शुल मल्तिसेलुलर तुम्चे और्गानिजम आहे तेंचा मगले हे टाइप जले आणि अता लास्ट वाला टाइप आहे अपला सपोर फोर्मेशनि काया है सब्सक्राइप प्राइप आहे अके आहे तेंचा मेंग लिए अतने ऌता है यह थिंचा म्यूकर में आहे भीटाला टो वाल टाइप जिसा नहीं दूह ब्ली अवस्त ता सके काया बेड घरा में आहेट नहीं आकेस्ट क्रूशा काया ने आहे ख़ु ताइप चाहें थे हाफ अलने बहताएं प्रिटर या मतों टाष्तिक सब्सक्दाएं सब्सक्राइब को ही ते लाहे तुम्चो spore, आने त्या spore चात्म दे आहे तया लामन्टव अपन sporian gym. आने ते sporian gym जे उपन हुटता, मजे फुटल जाता, जे चात्म जे sporian gym भायर कुरता, ते चात्म फुक मुथ्या प्रमाणा वर फंगस वादना जाता. बगा काया है spore formation? take a piece of the wet bread or bhakri and keep it in the humid place fungus will grow on it within 2-3 days observe the fungus under the compound microscope and draw its diagram fungus like micro mucor have filament's body that means filament मज आशे तरेड लाइ शच्चर बना भी से लिए लिए they have sporangia, once on the spore are formed sporangia brust, brust मन जाए जमाती बुरशी पिकली जाते कि वहाँ पूर्ण वाड होते ते वहाँ इचा तो अर्चा sporangiam सा पाट है कि ने तो काय होतों, brust होतो, foot bone and spores are released spores germinate in most moist and warm place and new fungal colonies form समदला, कशा प्रकारेटेच्वा, होतास्ता, clear सगया ना काय तुमाला कोणाला शंका आहे, इथे काय केले आपन और sexual reproduction चे type भगितले आपन समदला सकाया, na? a sexual reproduction मले, बरसांगा मला, और sexual reproduction मतले आपन कुना कुना चे at unicellular मतले काय भगितले उन Tyler, जरा आप कईया type करा क्में आठवते, आता शिकलेला पन करा type जाला A Sexual Reproduction in Unicellular Organism पहला टाइप करा अई काला ये तो मज़ा बोलनो सगा ना अमा अडिवाल स्टुड़न्स हलो येस ना बला Multicellular मदें पहला माला Unicellular सांगा पहला टाइप बर जसा आठ्वेल तसा बोला Binary Fusial Second Multiple Fusial अजन पूर सो बोला Multicellular Organism सा बोला अटा एक काम कराइचा है Homework मदे Binary Fusial Binary मनने पेक्षा एक Asexual Reproduction in Unicellular Animal आणि त्याचे सगल एक्जांपल डाइग्राम आणि एक पू थ्री लाइन्स मदे Explanation दाइचा आणि Multiple Fusional इन अमिवा आए त्याचा ही Explanation दाइचा आणि Asexual Reproduction in Multicellular Animal आए त्याचा मदे पन भी तुम्हाला Paths Types आणिके लिया आए त्या Paths Types पन तुम्ही दाइग्राम्स काड़ून सगल एक्स्पनेशन रेडी ठेवाईचा नाए लेयर सगयाना आणि Homework तुम्ही Complete कराईचा नाए जर आणिके लाइचा Homework चा बप्ति कहीच करत मसाज तुम्हे लेक्चर कहीच तुम्हाला Benefit देना नाही कराणा ओनलाइन में कसा असता मुलाना एक परत तुम्हालन उसता repeat करते दहावेला repeat करून आमी सांगत असतो तुम्ही जर केल नहीत आउटपुट जुरूए आणिम्हा तुम्हाला कहीच तुम्हे असवाटनान आरे आपन वर्षवर आप्भ्यस केलाच नहीं का आपलेला मार्क्स काम रारे नहीं तुम्हे रिजन शोधत बसाट तुम्हा सग्रा वेड़ो गेलेलाश नहीं जहला चांगले मार्क्स ने पासवाइचा आहे तुम्हाला होमवर कंप्लेट करा अपली मार्क्स यारी बुत ऑली legitimately तुम्हेंओ ड्सा 누्व जुम्हें चालो, चालो, हाँ श्यलव होगे जनके कалुम्हें नहीं नहीं पासवाइचा ओर्म्हें ग False नहीं झाल झाल झाल